मेरा आप सभी को साधर प्रनाम मैं देपिक आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल आपकी बैठक में तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ल टेबल टेनिस चैंपियंशिप 2022 में भारत के आज यानी के 2 ओक्टोबर के रिजर्ट के आज के दिन में भारती में और विमन टीम अपने अपने टीम मैचेस खेलती हुई नजर आई सबसे पहले हम में टीम की बात करते हैं जहाँ पर भारत का मुकाबला था सेकंड सीट जर्मानी के खिलाफ और भारत ने वहाँ पर काफी धमाकेदार प्रफॉर्फॉर्मेंस के साथ जर्मानी को 3-1 से बीट किया इंडिवीजुली अगर बात करते हैं तो साथ यह गनशेकरन की हमें जरूर तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि उन्होंने अपने दोनों ही सिंगल्स के जो मैचस थे उसमें जीत हासिल करी उनके जो ही दो मुकाबले थे एक मैच उनका वर्ल नंबर 9 से था वहीं दूसरा मैच वर्ल नंबर 36 जहां पर उन्होंने अपने पहले दो सेट्स गवाने के बाद उनकी तरफ से काफी स्ट्रॉंग कमबैक देखने को मिला और उन्होंने दोनों ही मैचस तीन-दो से जीत लिये उसके अलावा हर्मी देशाई को जरूर हाल का सामना करना पड़ा लेकिन मानव ठकर ने अपना मैच जीते हुए भारत जर्मनी के खिलाफ तीन-एक से जीत गया है इससे पहले 17 रैंग्ड इंडियन टीम अपना उच्पेकिस्तान के खिलाफ भी मुकाबला जीत कई थी जो की भारत ने कल खेला था अभी तक के भारत के वे दोनों मैचेज इंडियन टीम ने जीत लिये हैं और कल के दिन भारत अपना अगला मुकाबला खेलती हुए नजर आईगी कजागिस्तान के खिलाफ वहीं विमन टीम की भी बात की जाए तो भारत को कल के दिन जर्मनी के खिलाफ आरका सामना करना पड़ा था विमन टीम को और आज चेक रिपबलिक के खिलाफ टीम खेलती हुए नजर आई और तीन जीरो से भारत ने जीत दर्ज करी और उन्होंने अपने इस चैंप्निशि जीते 3-0 और 3-1 से जिसके बेसिस पर भारत ने चेक रिपबलिक को 3-0 से बीट करते हुए इस चैंप्निशिप में अपनी पहली जीत अरजित करी अब भारतिय विमन टीम अपना अगला मुकाबला खेलती हुई नजर आएगी एजिप्ट के खिलाफ तो हम उमीद करते हैं क कि दोनों ही टीम्स में और विमन अपने-पने मैचेज जो अगले रहने वाले हैं वो जीतने में कामियाब रहें तो चली फिर यह थी आज की वीडियो आप सभी के लिए बाकि स्पोर्स रेटेड अपडेट जानने के लिए चानल के साथ जरूर जुड़े रहें और इसको जरूर सब्सक्राइब कर दें. So thank you for watching the video.